नमिश्कार दोस्तों तूलीद व्लॉगर में आप सबका फिर से स्वागत है दोस्तों महा शिवरात्री का परवा रहा है और मैं कोई उपाई ना बताओ ऐसा हो सकता है क्या ऐसा कभी नहीं हो सकता है इसलिए आज का वीडियो आप लोगों के लिए है कि जानेंगे यह टाइम शिवरात्री पर्व है यह इतना खास पर्व होता है जिसके बारे में आज हम लोग थोड़ा बहुत जरूर जानेंगे लेकिन हमेशा की तरह आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बिल्वन को दबाईए वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शिरन कम पुझ भी मत्भूलिया दोस्तों का महीना शुरू हो चुका है हर महीने की तरह में में भी हो अहम और इहने सबसे अवे मैं थे इन होाया तो वह 250 यानि की यह प्रव है जो की हम लोग पूजा अर्चना करते हैं यह da1 का मेर्द बहू से का संकंपा हैर और ऐसी मान्यता भी है कि भगवान शेफ की पूजा चरह करने से हर मनोकामना पूर्णम होती है। इसलिए लोग इस दिन को ब्रत जरूर रखते हैं भोले नात के मंदिर में जाकर भगवान शिप पर जल चड़ाते हैं पुश परपन करते हैं। ऐसे में आज मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि महाशिवरात्री आकिर है क्या पूजन का समय क्या है। तो देखें महाशिवरात्री 21 तारिक को शाम 5 बचकर 20 मिनट से शुरू हो रहा है जो कि अगले दिन यानी 22 फरवरी दिन शनिवार है जो शाम 7 बचकर 2 मिनट तक ही रहेगा। रात्री प्रहर की पूजा शाम को 6 बचकर 41 मिनट से रात 12 बचकर 52 मिनट तक ही होगी। अगले दिन सुभा मंदिरों में भगवान शिव की विधी विदान से पूजा की जाएगी। आपको ये भी बता देती हूँ कि हर महीने क्रिश्न पक्ष की चतुर्दसी के दिन आने वाली शिवरात्री को सिर्फ शिवरात्री कहा जाता है। लेकिन फालगुल मास की क्रिश्न चतुर्दसी के दिन आने वाली शिवरात्री को महा शिवरात्री कहा जाता है। तो साल में होने वाली 12 शिवरात्रियों मेंशे महा शिवरात्री जो है वो सबसे महत्वपून मानी जाती है तो चली आगे बता देती हूं कि क्या वो छोड़े चोड़े उपाय है जिसे करके आप भी अपनी प्रॉब्लम्स का समाधान कर सकते हैं तो महा शिवरात्री के दिन हम भगवान शिव को क्या-क्या अर्फिद करें तो देखे महाशिवरात्री के दिन आप भगवानशिप को रॉली, सावुचावल, लॉंग, इलाइची, सुपाडी, जैफल, हल्दी केसर, पंचमेवा, मौसमी, मौसमी फल यानि के नाग केसर, जनव, कमल गट्टा, सब्त धान्य, सफेद मिठाई, नारियल, कुशा, अबीर चंदन, गुलाब, इत्र, पंचमरित्र, कचदूद, पिल पत्र, बेल फूल का पत्र, गुलाब के फूल, आख का धतुरा, भांग, धूब दीप, आदी, अरपन, जरूर कीजे, ये सारी चीजे जो होती है ना, ये भगवानशिप को काफी प्रिय होती है, अब मैं बात करत इत्र में अगर बहुत सारी प्रॉब्लम सारी आप लोगों को पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, रिजल्स अच्छे नहीं आ रहे है, तो ये उपाय आप लोग जरूर कीजे, तो सिवरात्री के दिन सुभा कि समय भगवानशिप को दूध मिस्री मिला कर जलार पित जरू आप शिव का जाप करते हुए ही वोजल आप शिवची के यानि शिवलिंग पर आप चढ़ाईए, शिवलिंग से पर्स करा के पांच मुखी रुद्राक्ष कंट में लाल धागे से धारन करे, अगर जो लोग आप रुद्राक्ष धारन करने में आप सोच रहे हैं, तो ये स दूद में थोड़ी मिस्री के साथ थोड़ा गुड़ और काली तील मिला कर डालिए, इससे भी आप लोगों को बहुत ज्यादा अगर तकलीफ है, शारिक तकलीफ है तो इससे आप लोगों को छुटकारा जरूर मिलेगा, ठीक है, मिट्टी के दिये में गाय का घी भर कर उ तो उस दिन इक्तम सुबह सुबह मिलकर अच्छे स्वासता और लंबी आयू के साथ साथ अपने घर में धन धानिया के साथ सुख शांती के लिए भी आप इस उपाय को जरूर कीजिए, वह है कि श्रीव रात्रे के दिन चांदी के लोटे में जल को भरिये, श्रीव का अभ मिला लेते हैं, तो रिस्तों में भी बहुत अच्छी खासी मिठास जरूर आती है, अब साथी में जब आप इस पानी को डाल रहे हैं, तो ओम नमश्यवाय, ओम नमश्यवाय, ओम नमश्यवाय का जाप करते हैं, वह ही आप शिवलिक पर जल जरूर चढ़ाइए, आती है कुबारी लड़कियों की शादी नहीं हो रहे है, तो खास है ये दिन, जिस दिन आप लोग उपवास के साथ साथ, आप इस विदी को भी जरूर कीजिए, कि पांच मुखी रुद्राक्ष की माला में, यानि 108 की माला वाली रुद्राक्ष की माला में, ओम नमश्यवाय, ओम शाम दोनों टाइम में, ठीके, साथ में किसी को नौकरी में प्रॉब्लम आ रही है, नौकरी नहीं मिल रही है, बहुत दिक्कते हो रही है, तो भी आप अभिशेक के साथ साथ, आप ओम नमश्यवाय कजाब जरूर कीजिए, देखे, यहाँ पर खास इंपोर्टन बात क्या अगर मंदिर में हो सके तो 11 चोड़े चोटे घी के दिपक जरूर जलाए इससे भी आने वाली प्रॉब्लम से यानि कि धन संबंदी, रिलेशन संबंदी, प्यार संबंदी, शादी संबंदी इस तरह के प्रॉब्लम से अगर आ रहे हैं, तो बहुत जल्दी सॉल्व हो जात दिल से जो भी मांगेंगे वो जरूर पूरी होती है, अगर धन प्राक्ती में बरकत चाहते हैं और रुके हुए धन भी नहीं मिल रहे हैं, तो ऐसे में सुभा सूरिय दोई से एक घंडे के अंदर आप पंचा मृत हैं, पंचा मृत में क्या क्या लेंगे, दूद दही, शह भगवान का अविशेक इस दिन जरूर कीजिए इन सारी चीजों से और ये एक जगह में कत्रित करके लोटे में भरके आप थोड़े सा पानी मिला के इसमें जरूर दीजिए इसे अविशेक करने के बाद आप देखेंगे कि बहुत जल्दी आपका रुका हुआ धन अगर है तो वो लोटे का साथ में ओम पार्वति पते नमह का एक सो आजबात जाब भी जरूर कीजिए अगर ये प्रॉबलम है तो ओम नमस् शिवाय का Soire अक सो आजबात जाब सुभाः एक सो आजबात शाम को जरूर कीजिए साथ में अभिशेक करते समय ओम नमस्षिवाय या फिशिव शिव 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 कहते रही है अब बात आती है बहुतों कि संतान नहीं हो रही है प्रॉब्लम है तो पती पत्नी मिलका शिवरात्री के दिन शिवलिंग पर गाय का शुद्ध घी जरूर डालिए ठीक है याद रहे दोनों अभिशेक करेंगे तो बहुत जल्दी आप लोगों को इसका फल जरूर मिलेगा और ये भी जल ढालते समय ना संतान की प्राप्ति के लिए आपको प्रात्ना करनी है तो आई होब आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा ये महा शिवरात्री का उपा आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नहीं टॉपिक के साथ तब तक के लिए आप सब को मेरा प्यार मेर नमस्कार